नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अपने चनल सक्केस प्लेस में इस में बात करेंग एक बहुत करें कि मैं दोस्तों यह ना की पारके ऑपके ऊपर निकलता साependա तो और बहतरी इंतेजी इसमें देखने मिलेगा तो यह स्टॉक है हमारा fine organics काफी समय से मैंने recommend क्या और यह स्टॉक काफी दिनों से यह momentum नहीं कर रहा था बलगी consolidate हो रहा था तो यह trend line जो है अपने all time high को तो पहुचेगा ही अपने trend line पे support लेकर के यह return लिया तो यह सारी चीज़े काफी important होती है price अपने all time high के just ऊपर यह अभी trade कर रहा है अगर यहां से यह उपर निकल जाता है तो फिर आपको यहां से और जवर्दस momentum आगे देखने मिल सकता है अब यहां पर हम trend line की बात करते हैं तो पहले यह consolidate हो रहा था एक channel pattern में इस channel को आप यहां से draw कर सकते हैं यह channel pattern है इस channel pattern में यह stock consolidate हो रहा था कफी लंबे समय से और इस channel pattern को जैसे break किया तो एक जवर्दस्त यहां से तेजी देखने मिला वहीं यह जो support लिया यहां से यूटन लिया तो यह अपने जो trend line है उसको follow कर आता है तो काफी अच्छे से यह stock जो है price action को follow कर रहा है तो आप इस stock में long term के लिए price action के हिसाब से भी बने रहा सकते हैं यहां से हम draw करते हैं तो price action तो काफी बहतरीन डूप से यह price action को support लेता है देखिए just इसके सारी लोग closing नहीं दिया देखते हैं यहां पर just reject हो करके stock ऊपर चलता रहा तो काफी 23 stock है जवर्दस्त मोमेंटम आगे इसमें देखने मिलता है अगर यहां से breakout देता है और यह stock मात 2100 में मिलाता है अभी 3300 जा चुका है तो ऐसे भी यहां से 50% का return दे चुका है 50% से ज्यादर का return यह stock यहां से देखते हैं 2100 से 3300 और यहां से यह अगर ऊपर निकलता है तो फिर यहां से आप देख सकते हैं इसका target जो होगा अगला 4000 होगा फिर अगला target 5000 का होगा तो काफी जवर्दस stock है कोई भी इसमें invest करना चाहते हैं तो थोड़ा वेट किजिए कि यहां पर consolidate होने के देखतोerd यहां पर निकलता है तो फिर यहां से जवर्दस्त तेजी देखने मिले का.co और आप करने के बाद फिर यहां से मोमेंटम क्या है यह stock जवरदस्त है और जवरदस्त टेन लाइन को भी follow कर रहा है तो आप इसमें बने रहे हैं और जैसे stock में मतलब यहां पर कोई गिरावट आती है तो आप गिरावट में buy on dips कर सकते हैं तो काफी बहतरीन डिटर्न मिलेगा long term में कोई बात करें इसके मतलब fundamental stock का काफी बहतर ग्रेंट प्राइस जो है इसका 3300 रुपय के आसपास है वहीं डिवरेन इल जो है 0.21% का है तो डिवरेन इल भी काफी अच्छा खासा है वहीं book value कांपनी का 219 का है तो अपने book value से देखते हैं काफी expensive stock है book value से लगवग अभी आप देखेगा book value से लगवग 15 times ऊपर trade का रह return on capital employment 32.9% का है तो यह काफी solid है का face value stock का 5 रखा गया है promoters का holding 75% का तो promoters का holding भी अलगवग जितना होना चाहिए से भी के नई rule के अनुशार उतना maximum है 75% से अधिक किसी भी company promoters का holding नहीं रह सकता है लेकिन यहाँ profit में थोड़ा सा decline देखने मिला है यहाँ पर देखेगे net profit 123 क हुआ है यह annual profit है वह कंपनी का जो रिजर्व है 655 करोर का है कंपनी के उपर debt मात 73 करोर का है तो यहाँ चीज़ें आप यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर प्रमोटर सेक्शन में जा करके देख सकते हैं वह कंपनी के balance sheet की बात करें तो share capital जो एक कंपनी का 15 करोर का है कंप इस करोर से 2017 में आभी increase होकर की हो चुका है 655 करोर का रिजर्व तो रिजर्व भी कंपनी का काफी increase हुआ है profit and loss की बात करें तो कंपनी का जो यहाँ सबसे पहले देखे sales लगातार increase हो रहा है कंपनी का profit थोड़ा से यहाँ decline हुआ है जो कि आपने देखा 21% से decline हुआ उसे प पार लगातार मतलब जो पिछले 12 मंत है उसमें profit decline हुआ है तो इस बात पर भी आपको ध्यान रखना है कि कंपनी का profit थोड़ा से decline हुआ है वही cash flow जाए कंपनी का cash flow लगातार positive है तो cash flow कर मतलब हमेशन ध्यान रखना चाहिए अगर cash flow negative होता है तो कुछ ना कुछ उस company में bad news है तो इस cash flow और investor में जो promoters का holding है अगर यह decrease होता है cash flow negative होता है वो company आपको fundamentally perform नहीं करेगी तो इन सब बातों को ध्यान रखना है company का profit है थोड़ा से decline हुआ है क्योंकि जो एक साल से situation है वही काफी कराप है ओबर आल कंपनी का काफी अच्छी है company के बारे में detail में जानना चाहते हैं company की website को विजिट करते है company का website सबसे विस्ट भी होता है company के बारे में detail में जानने का तो जैसे आप fine organic pop click करेंगे company के बारे में यहाँ आप पूरी तरह से जान सकते है company का कहा कहा business है एक multinational company है worldwide देख से 50 years company के complete हो चुके है असासत company जो है कई साड़े countries में इस company के business है यहाँ product पर जाकर company के सारे product को देख सकते हैं company के product में यहाँ पर देख लिए main बात यहाँ पा additives for plastic, additives for food, additives for rubber, cosmetic and pharma के लिए additives मनाती है paint and ink के लिए additives मनाती है textile के लिए specialty application के लिए यह सारी चीज़े हैं जो के काफी बहतरी है इस company से related तो आप इस company में invest कर सकते हैं long term के लिए काफी 23 stock है तो वीडियो को like और share जरू कीज़ेगा सब्सक्राइब कर लिजेगा